मित्रो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि CNC मशीन में वक ओफसेट कैसे ले इस वीडियो में देखेंगी कि ZXS के ओफसेट कैसे लेते हैं वीडियो सरू करें इस से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देए और वीडियो अच्छा नगे तो लाइक करें सबसे पहले जोग मूद सिलेक्ट करेंगे फिर में जब मेनू में जाएगे फिर यहां उपर मेनू में जाएगे यहां आपको दोलो एक्सिस के ओप्शन मी जाएगे हम यहां Z के ओफसेट लेगे इसलिए Z को सिलेक्ट करेंगे फिर यहां टूम नमबर डालेंगे फिर यहां Z value में 0 होना जरूरी है अगर आप Z axis के ओफसेट ले रहे हो यहां 0 करने के बाद Set Length पर प्लिक करेंगे फिर यहां Save Position पर प्लिक करेंगे इतना करने से हमारे Z axis के ओफसेट सेट हो जाएगे हमारा Z 0 0 हो बया है आप यहां देख सकते हैं इस वीडियो के बारे में कोई अभी सवाल है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं